Hello friends, welcome and welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस video में हम देखने वाले हैं वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं Electric Field Intensity। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको बेसिक चीज़ें समझना ज़रूरी है। ठीक है, इससे पहले वाले video में हमने वैद्युत क्षेत्र तथा वैद्युत आवेश के बारे में बताया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में video पड़ा हुआ है, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, तो पदार्थ के अंदर जैसा कि आप जानते हैं कि छोटे छोटे परमाणुओं से मिलकर बना होता है। कोई पदार्थ छोटे छोटे परमाणुओं से मिलकर बना होता है और इन परमाणुओं में क्या होते हैं, कुछ आवेश उपस्थित होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो आवेश? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन कहाँ होता है? परमाणु के नाभिक में उपस्थित में अत्यंत सूक्ष्म स्थान पे संकेंद्रित होता है जहां पे न्यूट्रॉन धसे हुए होते हैं। न्यूट्रॉन कैसे होते हैं? उनमें कोई भी चार्ज नहीं होता, न्यूट्रॉन उदासीन होते हैं। और इलेक्ट्रॉन्स पे माइनस चार्ज होता है और प्रोटॉन्स पे कैसा होता है? प्लस चार्ज होता है। ठीक है, एक कोई पदार्थ होता है जो कि छोटे छोटे परमाणुओं से मिलकर बना होता है। पदार्थ किससे मिलकर बना होता है? छोटे छोटे परमाणुओं से मिलकर बना होता है, जिसमें कुछ चार्ज उपस्थित होते हैं, जिसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो जैसा कि हम समझें कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है। ठीक है, तो अब हम जैसे कि हमने बताया कि इलेक्ट्रॉन पे माइनस चार्ज, प्रोटॉन पे प्लस चार्ज और न्यूट्रॉन उदासीन होते हैं। ठीक है, तो इनमें चार्ज कहाँ से आया, कैसे होगा चार्ज? ठीक है, तो जैसे कि इसे हम किसी क्षेत्र में रख दें, इलेक्ट्रॉन को हम क्या करें, किसी क्षेत्र में रख दें, तो आकर्षण और प्रतिकर्षण के कारण जिस बल का अनुभव करता है, जिस आवेश का अनुभव करता है, उसे हम क्या कहेंगे? वैद्युत आवेश। और जो क्षेत्र उस टाइम पे उत्पन्न होगा उसे हम क्या कहेंगे? वैद्युत क्षेत्र। तो देख सकते हैं आप, हमने लिया माइनस चार्ज और क्या लिया? प्लस चार्ज। दो अपोजिट चार्ज हैं, वो क्या करेंगे, उनके बीच में कैसा होगा, दो सेम चार्ज हैं, एक इलेक्ट्रॉन लिया है, एक दूसरा इलेक्ट्रॉन लिया है। ठीक है, तो इनमें क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा। जब सेम कंडीशन वाले दो लोग मिलते हैं तो उनके बीच में क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है। ठीक है, और जब अपोजिट होते हैं, जैसे कोई विरोधी पार्टी का हो गया, ठीक है, प्लस चार्ज है, माइनस चार्ज है, तो क्या करेंगे, आपस में लड़ने लगेंगे। ठीक है, तो जैसा कि समझे कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, तो डेफिनेशन से समझे कि वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र में कहां पे, किसी बिंदु पर एकांक धनावेश लगाएं। वैद्युत क्षेत्र में उपस्थित किसी बिंदु पर एकांक धनावेश रखने पर, अगर हम वैद्युत क्षेत्र के किसी भी बिंदु पर एकांक धनावेश रख दें तो उस पर जो कार्य करने वाला बल होगा उसे हम क्या कहेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहेंगे। क्या कहेंगे उसे, हम क्या कहेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहेंगे। इसको डिफाइन कैसे करेंगे, इसका फॉर्मूला क्या होता है, E is equal to F upon Q। ठीक है, बल अपॉन आवेश। ठीक, तो उसे हम क्या कहेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। डेफिनेशन कैसे बनाएंगे, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो फॉर्मूला क्या होता है, Q is equal to N E। तो हम क्या करेंगे, Q की जगह हम क्या रख सकते हैं, एक कूलाम आवेश रख देंगे। तो यहाँ पे हम आवेश की जगह पे क्या रखेंगे, E is equal to F upon Q है, तो Q की जगह क्या रख देंगे, एकांक आवेश, यानी एक रख देंगे। ठीक, तो किसके बराबर हो जाएगा, बल E के बराबर, E is equal to क्या हो जाएगा, F। ठीक है, तो क्या रखा, एकांक आवेश। तो डेफिनेशन इसी से बन रही है, देख सकते हैं आप, हमने Q की जगह क्या लिया, एकांक आवेश। तो जब किसी वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र जहां पे उपस्थित होता है, जैसे इलेक्ट्रॉन के चारों ओर क्या उपस्थित था, वैद्युत क्षेत्र लग रहा था, तो वैद्युत क्षेत्र में किसी भी बिंदु पर हम कोई भी एकांक धनावेश रख दें, प्लस आपका जो चार्ज है आवेश क्यू, ये क्या है, एकांक धनावेश है। इस पर जो बल कार्य करेगा वो उसे हम क्या कहेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहेंगे। बल के कारण जो बल लग रहा है उसे हम क्या कहेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अगर वेक्टर रूप में इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, vector E is equal to vector F upon Q naught. ठीक है, तो अब चलिए बात कर लें कि हम कैसे बनाएंगे वैद्युत क्षेत्र, कैसे समझेंगे कि एकांक धनावेश क्या होता है। एकांक धनावेश हम परीक्षण आवेश रखेंगे क्यू नॉट. अभी आपने समझा फॉर्मूला क्या होता है, E is equal to F upon Q. ठीक, जब हम क्यू रख रहे थे, अब हम इसमें क्या रखेंगे, परीक्षण आवेश क्यू नॉट रखेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं वैद्युत आवेश, वैद्युत आवेश का फॉर्मूला क्या होता है, Q is equal to N E. क्या होता है formula, Q is equal to N E, जहां पे क्यू क्या है, आवेश है आपका, एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन की संख्या है। ठीक है, ई क्या है, ई है चार्ज, आवेश है। ठीक है, इलेक्ट्रॉनों का आवेश। क्यू क्या है, आवे, आवेश हो गया, एन क्या हो गया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और ई क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया। ठीक है, तो जैसा कि बात करें कि हम कोई भी बिंदु ले रहे हैं, ठीक है, जिसके चारों ओर क्या हो रहा है, हमने कोई कण ले लिया, जैसे इलेक्ट्रॉन ही ले लिया, अपने चारों ओर क्या करेगा, आप उसके अंदर माइनस चार्ज होता है तो अपने चारों ओर क्या करता है, आप वैद्युत आवेश उत्पन्न कर रहा है। तो हम यहाँ पे क्या मान लीजिए कोई कण ले रहे हैं जो अपने चारों ओर क्या कर रहा है, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न कर रहा है। तो वैद्युत क्षेत्र के हम किसी भी बिंदु पर एकांक परीक्षण आवेश क्यू नॉट रख दें, ठीक है, एकांक परीक्षण आवेश क्यू नॉट रख दें, तो इस पे जो कार्य करने वाला बल होगा, जो कार्य करने वाला बल होगा किसके बराबर होगा, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर होगा। तो अभी आपने क्या देखा था, हमने क्या किया था, क्यू की जगह पे एक रख दिया था, तो E is equal to क्या आ गया था, एफ आ गया था, आ गया था। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर धन परीक्षण आवेश क्यू नॉट रख दें, ठीक है, धन परीक्षण आवेश क्यू नॉट रख दें, तो इस पर जो कार्य करने वाला बल एफ होगा किसके बराबर होगा, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो फॉर्मूला क्या बना आपका, E is equal to F upon Q naught. क्या फॉर्मूला बना, E is equal to F upon Q naught, बल अपॉन पर, बल अपॉन परीक्षण आवेश। ठीक है, तो इसके इससे आप डेफिनेशन कैसे बना सकते हैं, E इज इक्वल टू वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गया, एफ इज इक्वल टू बल, क्यू नॉट क्या हो गया, परीक्षण आवेश। यानी बल बल और परीक्षण आवेश के अनुपात को ही हम क्या कहेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहेंगे। क्या कह सकते हैं आप, Electric Field Intensity. जब बल और परीक्षण आवेश के अनुपात को हम क्या कहेंगे, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। डेफिनेशन आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो आई होप आपको वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता अच्छे से समझ में आए। video जरा सा भी हेल्पफुल लगता है तो प्लीज video को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।